तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि हमें गाड़ी कितने की पड़ी, मैंने कब बुक कराई थी और मुझे कब मिली, कितने महीने की Waiting थी और इसमें मुझे प्राइस प्रोटेक्शन मिला या नहीं मिला। तो मैंने ये गाड़ी को बुक कराया था 20 अक्टूबर को। मैं आपको स्क्रीन पे स्लिप दिखा दूंगा इसकी। 20 अक्टूबर को मैंने गाड़ी बुक कराई थी, जिस पे मुझे पहले बताया गया था कि आपको नवंबर तक मिल जाएगी, 25 नवंबर तक। लेकिन आप सबको पता है tata punch की इतनी मारा मारी थी, है अभी भी है कि गाड़ी मिलने का नाम ही नहीं ले रही थी। उसके बाद उन्होंने बताया कि कम से कम Waiting छः महीने की है। छः महीने की इस गाड़ी पे मुझे Waiting बताई गई थी। उसके बाद मैंने लगातार tata ऑफिशियल्स पे मेल किए, उनके इंस्टाग्राम पेज पे डीएम किए, और इंस्टाग्राम पे मुझे रिप्लाई नहीं मिला। उसके बाद फिर मैंने मेल डाला tata मोटर्स को, तो वहाँ से मुझे रिप्लाई में जो मेरी डीलरशिप है उसमें जो हेल्प डेस्क है उनका नंबर दिया गया, सीधे नहीं। फिर हेल्प डेस्क पे मैंने कई बार फ़ोन किया कि गाड़ी मुझे कब आएगी और कब नहीं आएगी। और उससे पहले मैं आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, हाँ, हमने ये गाड़ी बुक कराई थी छः लाख बत्तीस हज़ार रुपये में। ये हमारा वो था बुकिंग अमाउंट था मेरा पाँच हज़ार रुपये और छः बत्तीस की हमारी डील फाइनल हुई थी पूरा बार्गेन करने के बाद। और बता दूं आपको, सबसे सस्ती डील हमने ली थी प्योर पे, क्योंकि शोरूम पे उस समय दूसरी गाड़ी हमारी ही बुक थी। ठीक है, उसके बाद लगातार बात करने के बाद, मेल करने के बाद, ठीक है, कई लगभग चालीस दिन तक मैंने बहुत ज़्यादा सब कुछ रिसर्च किया, बात की कस्टमर केयर से, कभी किसी से, डीलरशिप पे हर हफ्ते फ़ोन करके बात की, तो हमारी गाड़ी बिल हो गई पूरे तीन महीने के बाद। अक्टूबर में बुक कराई थी, हाँ, और जनवरी में हमें बताया था, रीजनल हेड ने बताया था, हमें नंबर दिया गया था कस्टमर केयर से ही रीजनल हेड का, तो उनसे मेरे डायरेक्ट बात हुई थी जो पूरे यूपी सर्कल में, यूपी रीजन में जो गाड़ियाँ अलॉट करते हैं। तो जनवरी में हमारी लगभग 25 जनवरी के आसपास हमारी गाड़ी बिल हुई थी। उसके और सत्रह सत्रह या 18 जनवरी को गाड़ी के प्राइस बढ़ चुके थे, उससे मुझे पता नहीं था। और मेरे पास फिर चार दिन बाद फ़ोन आता है कि आपकी गाड़ी सर बिल हो चुकी है, लेकिन आपको आप बढ़े हुए पैसे देने पड़ेंगे। और मैंने कई जगह बात भी की, आ, उस पर कस्टमर केयर से बात की, तो कस्टमर केयर से मुझे रिप्लाई मिला कि जो डीलरशिप है ना वो आपको डिसाइड करेगी कि प्राइस प्रोटेक्शन देना है या नहीं देना है। डीलरशिप पे मैंने बात की, बहुत ज़्यादा माथा मारा, तो उन्होंने बताया सर हमारे पास अगर स्टॉक में गाड़ी खड़ी होती तो हम आपको दे देते, हमें ऊपर से एक शोरूम से बढ़ के मिल रही है, हम तो आपको नहीं दे पाएंगे इस पैसों पे। तो जो पैसे बढ़े थे पंद्रह हज़ार रुपये बढ़े थे एक शोरूम पे, तो ऑन रोड मुझे अठारह हज़ार रुपये ज़्यादा बढ़ के गाड़ी मिल रही थी। जो डिलीवरी वाली वीडियो थी उसमें मैंने बताया था कि अठारह हज़ार रुपये हम ज़्यादा देने पड़ेंगे, प्राइस प्राइस प्रोटेक्शन इस गाड़ी पे हमें नहीं मिली है। ठीक है, उसके बाद जो हमारी डील फाइनल हुई थी वो हुई थी छः छप्पन पे, साढ़े छः लाख पे हुई थी। उसके बाद छः हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पर मुझे एसेसरीज़ दे रहे थे वो, क्योंकि मैंने पहले गाड़ी बुक की थी आ, उसमें हमारी एसेसरीज़ के साथ मैंने की थी जो पंद्रह हज़ार की किट आती थी, लेकिन अब उसके भी पैसे बढ़ चुके थे, उसमें एक दो आइटम ऐड हो चुके थे। तो वो कह रहे थे इतना कर सकते हैं कि आपको जो एसेसरीज़ है ना वो हम आपको अगर आप छः छप्पन में फ़ाइनल करते हो तो दे देंगे, अगर आप हटवा दोगे उसे सत्रह हज़ार वाली किट तो आपको साढ़े छः लाख की मिलेगी और उसमें कोई भी डिस्काउंट नहीं मिलेगा। तो हमें जो फाइनल गाड़ी पड़ी वो लाख वो थी ऑन रोड सिर्फ गाड़ी की विदाउट एसेसरीज़, वो थी छः लाख पचास हज़ार रुपये ऑन रोड, और मुझे गाड़ी की डिलीवरी मिली पाँच फरवरी को। हमारी गाड़ी आ चुकी थी इकतीस जनवरी को, और लेकिन हमारे बैंक के काम में सारा टाइम लगा, पाँच दिन गाड़ी शोरूम पे खड़ी रही, उसके बाद हमें इसकी डिलीवरी मिली।
तो
मुझे ये गाड़ी पड़ी है छः लाख पचास हज़ार रुपये की ऑन रोड, ठीक है, और मुझे इसमें तीन महीने से ज़्यादा लग गए। अक्टूबर में बुक कराई थी, पाँच फरवरी को मिली है, अक्टूबर 2021 में बुक कराई थी और पाँच फरवरी 2022 को गाड़ी मिली है। लेकिन जो मैंने वीडियो डाला था ना डिलीवरी वाला, उसमें मुझे एक दो लोगों ने मैसेज किया मैं प्राइस प्रोटेक्शन मिला है, और आप लोग अगर बताइए अगर आप लोग को प्राइस प्रोटेक्शन मिला है तो मैं कंप्लेंट कर सकता हूँ। मैंने कस्टमर केयर से पूछा था कि अगर सर किसी को मिला है तो मैं ऐसे कर सकते हैं। वैसे ये पूरा डिपेंड डीलरशिप पे करता है कि प्राइस प्रोटेक्शन देनी है या नहीं है। और बहुत ज़्यादा हर तरफ से सब कुछ करके देख लिया, लेकिन उन्होंने हमें डिस्काउंट, मतलब डिस्काउंट क्या, प्राइस प्रोटेक्शन इस गाड़ी पे नहीं दी। तो आप लोग बताइए अगर आप में से किसी को मिली है तो फिर आगे देखते हैं क्या करना है। तो इस वीडियो में इतने रखते हैं। Thank you.